हेलो फ्रेंज आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक्नी मसाला में चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे लाल बटन पर किक करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाए ताकि नए वीडियो आप सबसे पहले देख सके दोस्तों अनने न्यू स्मार्टफोन अनना आई और अनना 7X लांच कर दिया है जिसमें उसने किरिन 659 उक्ताकोर प्रोसेसर यूस किया है तो चलिए देखते है कि किरिन 659 और स्नाप्रेगन 625 में क्या डिफेरेंस है दोस्तों हाई सिलीकॉन किरिन 659 प्रोसेसर एक उक्ताकोर प्रोसेसर है जिसमें 4 कोर 2.36 गिगाहत्स पर और बाकी 4 कोर 1.7 गिगाहत्स पर वक्त करते हैं जब कि क्वालकॉम स्नाप्रेगन 625 भी एक उक्ताकोर प्रोसेसर है जहाँ सभी 8 कोर 2 गिगाहत्स पर वक्त करते हैं तो जब नॉर्मल यूज होता है तो लो फ्रीक्विंसी वाले कोर यूज होते है और जब हैवी उसज होता है तो high frequency वाले कोर यूज होते है और जब low frequency वाले core use होते है, तो कम power consume होती है, और कम battery use होती है, और high frequency में ज्यादा battery use होती है, जब की Snapdragon 625 में सारे core 2 GHz frequency पर वग करते हैं, तो वो normal usage और heavy usage दोनों में same power consume करेगा. यहां Kirin processor के पास बढ़त है, इसमें core की clock speed Snapdragon 625 से ज्यादा है, इसलिए यह Snapdragon 625 की तुलना में काफी आसानी से उच्च ग्राफिक्स की game और app को संभाल सकता है, वही Kirin processor में एक semiconductor यानी transistor की size 16 nm है, जहां Snapdragon 625 में 14 nm है. जिस processor में semiconductor का आकार छोटा होता है वो, processor बहतर होता है, इसलिए Snapdragon 625 यहां बढ़त लेता है, अंत में on paper, Kirin processor की Snapdragon 625 के मुकाबले processor speed ज्यादा है और दोनों से बहतर है, इन दोनों processor के अपने अपने advantage है, सो यहां confusion create होता है, processor तो अच्छा होना ही चाहिए, साथ ही साथ RAM management भी अच्छी होनी चाहिए, दोस्तों जिस mobile की RAM management अच्छी हो वो आप choose कर सकते हैं, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो like और comment जरूर करे, thank you.